Shubh gardening में आपका स्वागत है। मैं शुभम, आपका गार्डनर दोस्त। आज हम बात करेंगे सदाबहार के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये मेरे कुछ सदाबहार के प्लांट्स हैं। इसमें देसी और हाइब्रिड दोनों हैं। हाइब्रिड मतलब जो जिसमें अलग अलग कलर के फ्लावर आते हैं। देसी में क्या आते हैं, ये पिंक एंड वाइट ही आता है सिर्फ, बट हाइब्रिड में कुछ कुछ ऐसा भी आता है। और जो हाइब्रिड है वो बेसिकली हमेशा विंटर का ही होता है, वो विंटर में ज़्यादा अच्छा चलता है, समर्स में इतना अच्छा नहीं चलता। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो कैसे इसका हम केयर करें, कैसे हम इसकी कटिंग करें और कैसे इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स लें। पहले हम बात करते हैं पानी की। तो पानी जो है फ्रेंड्स, इसको तभी दीजिए जब इसकी जो मिट्टी है वो सूख जाए। अभी देखिए, मैंने सुबह सुबह पानी दिया था तो आपको दिख रहा होगा कि मिट्टी अभी गीली है, आप देख पा रहे होगे तो। और इसमें अगर हम बात करें सनलाइट की कि इस प्लांट को कितनी धूप में रखा जा सकता है, तो इसको हम फुल सनलाइट में रख सकते हैं, मतलब पूरे दिन की धूप में। जो देसी वाला है, देसी वाला मतलब ये वाइट एंड ये वाला पिंक। अगर हम इस वाले पिंक की बात करेंगे तो हम इस वाले पिंक को हम पूरे दिन की धूप में नहीं रख सकते। ये प्लांट की जो पत्तियाँ हैं फिर वो ब्राउन सी होने लग जाती है, जलने लग जाती है, फ्लावर जो भी है वो भी श्रिंक होने लग जाता है, छोटा होने लग जाता है। तो ये हमें ध्यान देना है कि जो देसी है उसे तो हम पूरे दिन की धूप रख सकते हैं, पूरे दिन की धूप में रख सकते हैं, बट जो हाइब्रिड है उसको हम पूरे दिन की धूप में नहीं रख सकते। उसको तीन से चार घंटे की भी धूप मिल जाए तो वो इनफ है। अब मैं आपसे बात करता हूँ इसकी प्रॉब्लम में। जो देसी वाला है, देसी वाला ये दोनों, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम ज़्यादा कुछ खास आती नहीं है। बट अगर हम हाइब्रिड की बात करें तो उसमें आती है फंगस की प्रॉब्लम। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अब जैसे ये वाला प्लांट है मेरा, ये हाइब्रिड का ही प्लांट है, सदाबहार का प्लांट है जो कि हाइब्रिड वाला है। इसमें आपने देखा होगा कि थोड़ा सा डार्क वायलेट कलर का फ्लावर था, लाइक ब्लैक कलर का। अगर मुझे उसकी पिक दिखी तो मैं आ, वीडियो में ज़रूर एक बार टैग करूँगा। तो इसके साथ क्या हुआ है कि इसके अंदर ना वाटरिंग एक तो ज़्यादा रही, मतलब इसकी मिट्टी हर वक्त गीली रही। और सेकंड थिंग क्या है कि ये जो है ना, ये इसको धूप मिली ही नहीं, मतलब इसे एक देखा जाए तो आधे घंटे की भी धूप नहीं मिली, आधे घंटे की भी धूप पूरे दिन में से। क्योंकि ये मैंने क्या करा कि यहाँ पे सबसे अंदर की साइड रख दिया और बाहर जो है बड़े बड़े प्लांट्स रख दिए, उनकी शेडो के अंदर ये था, तो ये ऐसा हो गया। सो अब अगर आपका प्लांट्स ऐसा हो जाए तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, ये अब मर चुका है। बस ये है कि आप जब ये पूरी तरीके से मर जाए या इस टाइम भी आप इसको निकाल के फेंक के अपना दूसरा प्लांट लगा सकते हो।
अब इसी का मैं हाइब्रिड का दूसरा दिखाता हूँ। मेरे पास हाइब्रिड का ये भी है। इसमें फ्लावर आता है हाइब्रिड का, मैंने देखा है। तो ये भी क्या है, ये भी कॉर्नर में था। अब मैं दिखाता हूँ प्लांट कैसे, ये ऐसी हालत कैसे होना स्टार्ट होती है। सो आप अगर देख पा रहे हो नीचे वाले जो स्टेम देख रहे हो, नीचे वाली स्टेम ब्राउन ब्राउन सी है, ऊपर वाली ग्रीन है। नीचे वाली से लग रही है जैसे बासी सी हो, पतली सी, मरी सी, और ऊपर वाली देखो कितनी फ्रेश है। तो ये इसका मतलब है कि इसके अंदर जो है फंगस लग चुका है एंड ये धीरे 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 पूरा प्लांट ख़त्म कर देगा। अब ये जो प्लांट है, इसको मैं कैसे बचा सकता हूँ? ये देखो, अभी ऊपर से कितना फ्रेश लग रहा है, बट इसकी हालत भी ऐसे होने वाली है कुछ ही दिन में, अगर मैंने इसे नहीं बचाया तो। तो एक तो है कि फंगिसाइड वगैरह डाल लो। फंगिसाइड अगर आपके पास ना हो फंजीसाइड तो आप क्या कर सकते हो कि हल्दी भी डाल सकते हो। बट मैं इसमें क्या करूँगा, मैं इसकी कटिंग कर लूँगा। कटिंग बोले तो मतलब जो इसका इतना पोर्शन है, इतना, यहाँ से ऊपर का पोर्शन मैं कट कर लूँगा एंड इसकी कटिंग दूसरे में प्लेस कर दूँगा। अब बात करते हैं ये इतने सारे प्लांट्स मैंने कैसे बनाए। ये सारे प्लांट्स को मैंने सीड्स से बनाया है। अब मैं दिखाता हूँ सीड्स कहाँ लगते हैं, अगर इनमें किसी में लगा हुआ हो तो। मुझे भी फ़िलहाल दिख नहीं रहा किसी में सीड। यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, यहाँ नीचे की साइड आप देखोगे ना, यहाँ पे यहाँ पे ये देखो, ये जो छोटे छोटे दिख रहे हैं, ये सीड्स में ही कन्वर्ट होंगे, बड़े हो जाएँगे ना जो ये अभी बहुत छोटे छोटे हैं। यहाँ से सीड्स बन जाते हैं, सीड्स बनते हैं उसके अंदर पाँच पाँच छः छः सीड निकलते हैं। तो मैंने जो है ये वाला पॉट सीड का ही था, तो इसके अंदर मैंने कई सारे सीड डाले थे एंड इसमें बहुत सारे प्लांट आप देख रहे हो कि उगे। एंड जो आधे प्लांट आप देख रहे हो वो आधे प्लांट ये सारे हैं। ये सिंगल प्लांट है, ये भी सिंगल प्लांट है, इसमें तीन प्लांट है। इसमें जो है, इसमें कई सारे प्लांट मैंने इसी में से निकाल के लगाए हैं। आई थिंक पाँच छः प्लांट है इसके अंदर। अब हम बात करते हैं जो इनके फ्लावर्स हैं। अगर जैसे इसके फ्लावर्स अभी तो आपको सारे दिख रहे होंगे कि आ, सारे फ्रेश फ्लावर्स ही हैं, क्योंकि मैंने इसमें से जो ख़राब फ्लावर्स थे वो हटा दिए थे। अब ख़राब फ्लावर्स जो होते हैं ऐसे वाले, इनको आपको हटा देना चाहिए टाइम टू टाइम, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी ना फंगस का काम ही कर देती है। अगर ये जैसे लीव्स पे चिपके रहेगा और गीला हो गया ये फ्लावर, तो ये प्लांट पे डिस्टर्ब करता है, दिक्कत करता है प्लांट को, तो आप इसको भी हटा दीजिए। अब बात करेंगे हम हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर कैसे मिले इस प्लांट से। अभी देखो आप इसमें एक चीज़ देखिए, ये सिंगल प्लांट है, सिंगल सिंगल दोनों प्लांट है, उसमें फ्लावर्स देखो कितने सारे हैं। ये भी सिंगल सिंगल प्लांट है, इसमें तो फ्लावर ही नहीं है, क्योंकि अभी इनको मैंने एक ही में डाल रखा है, अभी मतलब अलग करा ही नहीं है तो इसलिए फ्लावर भी नहीं दे रहा। अब इसमें देखिए, इसमें फ्लावर्स कितना है, एक ही फ्लावर है।
एक फ्लावर क्यों है? क्योंकि मैंने इसकी जो नीचे से कटिंग करनी होती है, जैसे अगर जैसे कि प्लांट जो है यहाँ तक ग्रोथ कर गया और इसका मैंने यहाँ से नहीं काटा, यहाँ से लाइक थोड़ा सा पिंचिंग नहीं करी तो यहाँ डबल ब्रांचेस नहीं बनेगी, डबल ब्रांचेस नहीं बनेगी तो डबल फ्लावर नहीं आएगा। तो वो पिंचिंग करनी पड़ती है बार बार। अब ये वाला प्लांट देखिए, इसमें मैंने कितनी सारी पिंचिंग कर रखी है, इसमें देखो ब्रांचेस ही ब्रांचेस है। और इसमें आप देखोगे तो इसमें सिंगल सिंगल स्टेम है। इसमें डबल है क्योंकि मैंने एक बार पिंचिंग करी थी, बट मुझे दोबारा करनी है। अब मैं इसको क्या है कि इसको मैं यहाँ से पिंच करूँगा, यहाँ से। यहाँ से करूँगा तो यहाँ से डबल ब्रांचेस निकलेगी, आगे जाके फिर ये प्लांट ऐसा बन जाएगा। मैं इसकी भी पिंचिंग दोबारा करूँगा। दैट डजेंट मीन कि इसमें फ्लावर बहुत सारे हैं तो मैं इस पर पिंचिंग नहीं करूँगा। नहीं, अपने दिल पे पत्थर रख के मैं इस पर पिंचिंग करूँगा। फ्रेंड पूछ रही थी कि कैसे पिंचिंग करना चाहिए, कैसे कटिंग करना चाहिए, क्योंकि प्लांट क्या लेगी बन जाता है। आपने कहीं सदाबहार देखोगे, लंबे होते जा रहे हैं, लंबे होते जा रहे हैं, लंबे होते जा रहे हैं, एंड नीचे से तो वो पत्तियाँ जो है, पत्तियाँ जो है क्लीन होती जा रही है और ऊपर जो है वो बस एक एक डंडी में एक फ्लावर आ रहा है। तो हमें यही करना है कि इसकी पिंचिंग करते रहना है टाइम टू टाइम। अब देखो जैसे कि ये इसकी स्टेम देख रहे हो आप, इसकी स्टेम यहाँ से लेके यहाँ तक आई थी, मतलब यहाँ तक आई थी तो मैंने पिंच कर दिया था क्योंकि मुझे बेस स्ट्रॉन्ग चाहिए, बेस मुझे मोटा चाहिए था, इतना ही स्ट्रॉन्ग चाहिए था कि बेस इतना ही छोटा रहे और स्ट्रॉन्ग रहे। तो मैंने यहाँ से पिंचिंग करी थी, यहाँ से यहाँ से पिंचिंग की डबल ब्रांचेस आई। अब फिर मैंने थोड़ा सा देखो, थोड़ा सा ही चढ़ा था, देखो इतना सा ही आया, एक उंगली जितना ही था, फिर मैंने पिंचिंग कर दी। पिंचिंग कहाँ करनी है, जहाँ से ये लीफ निकल रही हो, ये लीफ, ये लीफ निकल रही हो, इसके हल्का सा ऊपर से, इसके नीचे से मत करना, फिर ब्रांचेस यहीं से निकलेगी वापस। तो हम इसके हल्के से ऊपर से करेंगे, यहाँ से काट देंगे इसे, तो यहाँ से जो है डबल ब्रांचेस निकलेगी इधर से, तो इसके ऊपर से ही काटना है। तो ये तो मैंने दिखाया कि इसमें मैंने पिंचिंग कैसे करी थी। अब ये वाला दिखाता हूँ, ये वाले क्या है कि ये जो थे, ये मैंने आपको दिखाया था कि मैंने इसकी रिपोर्टिंग कैसे करी थी। अब देखो ये जो है लंबा लंबा हुआ जा रहा है, हुआ जा रहा है, हो जा रहा है, एक फ्लावर आया है। तो अब मैं क्या करूँगा, उस वक्त मैंने इसको नया नया रिपोर्ट करा था, मतलब मैंने नया लगा इसे गमले में लगाया था, तो मैं हाथ के हाथ नहीं कर सकता था, ये प्लांट मरने के इसके चांसेस हो जाते। तो अब इसको काफ़ी दिन हो गए लगाए हुए, तो अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं जितनी मुझे नीचे की स्टेम चाहिए, जैसे इस लीफ को हटा दो, जितनी मुझे नीचे की स्टेम चाहिए, मुझे स्टेम चाहिए मोटी, बस इतनी, बेस इतना चाहिए मुझे, इतना लंबा, तो मैं इसको लीफ के ऊपर से यहाँ से काट दूंगा, मतलब इतना हिस्सा पूरा मैं काट दूंगा। ये जो दिख रहा है आपको इतना लंबा, ये लंबा ऐसा कट जाएगा। और इसका भी मैं रीयूज़ कर लूँगा। रीयूज़ कैसे करूँगा कि ये सारे नीचे की लीव्स हटा दूंगा और ये जो कटिंग बन जाएगी मेरी, तो कटिंग अपना ज़मीन में लगा दो, ये वापस से ऊपर से, क्योंकि ऊपर का शूट है ये अपना आप रीग्रो करना स्टार्ट हो जाएगा, नीचे जड़ें बनने स्टार्ट हो जाएगी, तो मेरे पास डबल प्लांट हो जाएगा। यहाँ से कट करा, यहाँ से, यहाँ से कट करा, ऊपर का हिस्सा जो है वो हमें फेंकना नहीं है, हम अगर यूज़ कर सकते तो वेल एंड गुड है, उसको मैंने ज़मीन में लगा दिया पत्ते हटा के नीचे के, तो ऐसे मेरा डबल प्लांट बन जाएगा।
इस प्लांट को खाद कितनी चाहिए होती है, ये भी बताना बहुत ज़रूरी है। ये ज़्यादा हैवी फीडर नहीं है, इसमें इतनी ज़्यादा खाद डालने की ज़रूरत नहीं होती। आप महीने में भी एक बार अगर एक मुट्ठी भी खाद इसके प्लांट के साइड में यहाँ पे गुड़ाई करके साइड में भी डाल दोगे, वो भी इसके लिए इनफ होता है। तो इसको खाद ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, कम खाद में भी ये सर्वाइव कर जाता है और काफ़ी सारे फ्लावर्स दे देता है। देखिए जैसे ये है, मैंने एक ही बार इसमें डाला था जो खाद है, इसमें मैंने सिर्फ दो चम्मच खाद डाल दी क्योंकि प्लांट जो है बहुत छोटा सा है। हम प्लांट को देख के ही डालेंगे कि प्लांट का साइज़ कितना है। अब ये ये वाला है, ये उससे काफ़ी बड़ा है और वो बहुत छोटा सा है, आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं साथ में रख कर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये कितना बड़ा प्लांट है और ये कितना छोटा प्लांट है। तो इसमें आप एक मुट्ठी डाल सकते हो, इसमें दो चम्मच डाल दो। एंड साइज़ के हिसाब से इसमें दो मुट्ठी डाल दो, डेढ़ मुट्ठी डाल दो, तो जिस हिसाब से भी मतलब आपको लगे कि हाँ ठीक है ज़्यादा नहीं रहेगा तो आप खाद यूज़ कर सकते हो। वर्मी कंपोस्ट खाद डाल दो या गोबर की खाद डाल सकते हो या पत्तों की खाद डाल सकते हो, नीम खली भी डाल सकते हो। खाद बहुत सारी है। बाकी अगर आपके पास कुछ भी अवेलेबल नहीं हो तो आप क्या करिए कि केले तो रोज़ खाते हैं आप, तो केले लीजिए, उसके केला तो खा लीजिए एंड उसका जो छिलका है वो लीजिए। एंड जो कोई भी आपके पास बड़ा सा कंटेनर पड़ा हो, लाइक घर में हम बोलते हैं टोपिया पड़ा है जिसमें हम दूध उबालते हैं, वो लीजिए, उसके अंदर वो केला डाल दीजिए और पानी ऐड कर दीजिए। पानी मतलब आधा टोपे तक भर दीजिए और दो तीन केले के छिलके डाल दीजिए। तो वो केले के जो छिलके हैं वो थोड़े थोड़े डिकम्पोज होने स्टार्ट हो जाएँगे। एंड तीन दिन बाद उसी पानी में जितना आधा पानी था ना, उसी में उतना ही पानी ऐड करके इन प्लांट्स में दे दीजिए। या आप हर पंद्रह दिन में कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वो लाइट ही होता है, जो खाद बनती है वो लाइट ही होती है, ज़्यादा हैवी नहीं होती बनाना की, बनाना पील की। बाकी एक खाद और है, अगर जैसे जो प्याज जिसके घर में यूज़ होते हैं, कईयों के घर में नहीं भी यूज़ होते, तो जिसके घर में प्याज यूज़ होते हैं तो वो क्या कर सकता है कि जो प्याज के छिलके हैं, जो हमारे किचन से प्याज के छिलके निकलते हैं, ऐसे ही सेम वो एक कंटेनर में डाल दे एंड उसमें पानी भर दे। एंड तीसरे दिन में उसमें डबल पानी वही ऐड करके उसमें डाल सकते हो। मतलब जितना आधा कंटेनर अगर आपने भरा था पहले, तो तीन दिन बाद क्या करोगे, उसमें डबल पानी ऐड कर दोगे और छान के सबके अंदर पौधों में डाल दोगे। ये भी आप पंद्रह दिन में कर सकते हो एक बार। अब मैं प्लांट्स रखता कहाँ हूँ? अब मैं रखता हूँ यहाँ पे। ये आपने देखा था कि कंप्यूटर टेबल था, इसमें ही मैं ये प्लांट्स अब सारे के सारे सदाबहार के रखता हूँ।
तो इसमें मैंने अब देसी भी साथ में रख दिया है और Hybrid भी। Hybrid मैंने अभी तक शू रैक में रखा होता है, दोनों Hybrid का ही है। बट मैंने सोचा कि यहीं पे इसको रख के देखते हैं, थोड़ा सा सब पौधों के बीच में होगा तो मे बी इस पर इतना ज़्यादा फ़र्क ना पड़े, लीफ बन की प्रॉब्लम ना आए, जो पत्ते जल जाते थे Hybrid के। तो वही मुझे देखना है कि यहाँ पे अब अगर मैं प्लांट्स के बीचों बीच रखूँगा, मतलब प्लांट्स काफ़ी काफ़ी बड़े हो रखे हैं, तो उसके बीचों में रखूँगा तो मे बी शायद वो लीफ बन की प्रॉब्लम ना आए। एंड यहाँ पे मुझे देखो कितना सुंदर लगता है, यहाँ पे ऐसे देखता हूँ मैं, सुबह सुबह आता हूँ। एंड यहाँ कॉर्नर है, कॉर्नर में क्या है, फ्लावर्स आराम से देखे जा सकते हैं। तो मैं यहाँ देखता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर मैं इनको यहाँ पीछे की साइड रखता तो मैं उतना अच्छे से व्यू नहीं ले सकता था, बट इसलिए मैं इनको थोड़ा सा आगे रख देता हूँ कि मैं इनको देख सकूँ कि कैसे लग रहे हैं, कैसे नहीं लग रहे हैं। ये बहुत अच्छे लगते हैं ऐसे जब मैं सुबह सुबह आता हूँ, इवनिंग में भी जब आता हूँ तो बहुत फ्लावर्स तो को देखने में बहुत अच्छा लगता है। ये तो थी आज की वीडियो सदाबहार के ऊपर कि सदाबहार के प्लांट को केयर कैसे करें, कितनी सनलाइट चाहिए, कितनी पानी चाहिए और कैसे कैसे प्रॉब्लम्स आती है, इसमें सब आज हमने इस वीडियो में बात कर ली है। अगर कुछ भी रह गया हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपका रिप्लाई करूँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं और आपको गार्डनिंग से रिलेटेड नई नई जानकारियाँ चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।